हाई एवरिवन, कैसे हो आप सभी लोग, I hope आप लोग अच्छे होंगे, मैं हूँ राहूल जेस्पाल एंट स्वागत करता हूँ आप सभी का एक बर फिर हमारे योटुब चैनल जे आर टूटोरियल्स में, तो दोस्तों उमीद करता हो अच्छी तरी कैसे आप लोगी पढ़ और जैसा कि आप जानते हैं कि आर अलमोस्ट मैट्स का पूरा सिलाब्स कम्प्लिट हो गया, साइन्स का नाइंध चाप्टर लेकर आया हूँ, जिसका नाम है कार्बन कमपाउंड, इसको आज एक ही लेक्टर में कम्प्लिट करतेंगे, जैसा कि आप जानते हैं कि हमने एक बादा किया था कि आपको February से मिलेगा आपका वन शॉट तो वो ज़रूर मिलेगा इसके पहले एक चाप्टर था Metalology वाला वो अभिशेक सर ने पढ़ाया था क्योंकि मेरी तब्यत पिछले तीन-चार दिनों से आपका डिमांड भी आ रहा था तो Carbon Compound पढ़ने के लिए कुर्सी की पेटी बांद लो क्योंकि अब जो मौसम है वो विगड़ने वाला है यहां दोस्तों बहुत बेटरीन चाप्टर है Carbon Compound जिसमें हम पढ़ने वाले कि Carbon Compound क्या होता है उसके कौन-कौन से टाइप्स के होते ह Carbon Saturated Carbon Compound उसके साथ ही में उसका Nomenclature पढ़ेंगे Common Names क्या होता है IUPAC नेम क्या होता है International Union of Pure and Applied Chemistry नाम सुना है तो यह सभी चीज पढ़ेंगे धिरे-धिरे पारी से तो ध्यान से यह वीडियो के एंड तक बने रहे न यह वीडियो हो सकता है काफी जो है वो लंबा चले क्य क्योंकि यह जो वीडियो है इसका लेंग्ध बढ़ा होगा क्योंकि पूरा चाप्टर एकी बार पढ़ाना है हमें लेकिन स्टार्ट करने से पहले एक चीज आप से बस कहना चाहूंगा कि आप हमसे Instagram पे जुड़ जाए क्योंकि जो भी चीज हम डालते है Instagram पे यह तो मेरा Personal जालते हैं जो कि आप लोग का knowledge बढ़ाएगा काफी जादा अलग-अलग subjects के तो daily please जालते हैं उसके चार option मिलते हैं तो please जाके follow कर लेना इसको भी और मेरे Personal account को भी ताकि आपको पता चले और सब चीज अपडेटेटेड रहे साथ इमें application जैसा कि आप जानते हैं सब चीज आ रहे हैं free videos भी आ रहे हैं और बाकी free test series and quizzes जो है वो तो आई रहें लेकिन एक paid video का announcement बहुत जल्दी मैंने बोला था आपको करूंगा बहुत जल्दी हो जाएगा एक paid course होगा जो कि आप लोग के लिए बहुत अच्छा होगा तो आप जरूर से उसको purchase करके अच्छे से पढ़ा होगा compound का मतलब क्या होता है कि कोई भी अगर दो या फिर दो से ज्यादा elements अगर combine होते हैं और एक product बनता है तो उस चीज़को हम लोग कंपाउंड कहते हैं यह सभी चीज़ हमने 8 में 9 में पढ़ लिया है ठीक है ना elements क्या होता है mixture क्या होता है compounds क्या होता है यह सभ one of the element रहेगा वो carbon रहेगा मतलब कोई भी compound होने तो लेकिन अगर उसमें carbon present है तो वो क्या कहलाएगा वो कहलाएगा दोस्तो carbon compound क्या कहलाएगा carbon compound कहलाएगा मतलब all the compounds having the carbon as a constituent element एक element उसमें present रहेगा और उसी element के वज़े से यानि उसी carbon के वज़े से उस compound का नाम दिया जाए तो हर compound में आप देखोगे जहां पे भी carbon दिख रहा है तो वो compound क्या कहलाएगा carbon compound automatically कहलाएगा ठीक है कोई पूस्ताइट definition वैसे आता तो नहीं है लेकिन information point of you what do you mean by carbon compound compound having carbon as its constituent element is known as the carbon compound और इसको एक और नाम से भी जाना जाते है आप organic compound भी बोल सकते हो मतलब ऐसे तो carbon में आपका देखोगे तो organic compound आपका आ जाता है जहां आपका carbon दिखा वहां आपका organic compound आ जाएगा ठीक है तो यह चीज़ आप ध्यान में रख सकते हो अब यह जो carbon compound है जैसे आपने कई सारे examples अगर मैं आपको बताने की कोशिश करूँ जैसे कि आपने सुना होगा methane के बारे में CH CH4 तो CH4 जो methane है आपका इसको क्या बोलते हैं हम लोग methane बोलते हैं तो methane में अगर आप देखोगे तो hydrogen 4 है लेकिन carbon सिर्फ एक ही है लेकिन वो एक carbon के होने के कारण यह जो compound है CH4 नाम का compound बना है ठीक है यह क्या कहलाएगा यह एक carbon compound कहलाएगा ना कि hydrogen compound ही तो आप बोलोगे न CH4 तो यहाँ पर चारचार hydrogen ने कबजा मार के रखा है carbon के ऊपर लेकिन फिर भी यह क्या कहलाता है यह कहलाता है एक carbon compound क्यूँ क्योंकि जैसे मैंने बोला कि अगर कोई भी compound में carbon present है तो that compound will call as carbon compound क्योंकि carbon एक ऐसा चीज है जो हर चीज को जोड़ता है आपस में because of the covalent bonds हम प 11 में जाओगे 12 में जाओगे chemistry थोड़ डीटेल में पढ़ोगे अभी तो आप 10 में पढ़ रहे है तो बहुत basic chemistry है यह ठीक है आप लोगे state board का जिए syllabus पढ़ रहे हो यह बहुत ज्यादा easy होता है लेकिन जैसे से आप आगे बढ़ोगे थोड़ा और tough होते जाता है ठीक है अ मतलब एक definition है यह किसका है covalent bond का आपने कभी भी देखा है जैसे यह CH4 दिखरा आपको यह CH4 में चार hydrogen है और यह चार hydrogen में आपको डाश दिखरा है ठीक है यह जो डाश दिखरा आपको this is nothing but bond इसको हम लोग क्या बोलते हैं bond बोलते हैं तो यह जो bond है दोस्तों यह क्या है य यह एक ऐसा है इमाजन करो एक ऐसा चीज़ दो चीज़ को जोडता है यासे हमारे हड़ियों के बीच में लिगामेंज प्रेजेंट होते हैं ठीक है क्या करते हैं यह जो अगर हम chemistry point of you बोले कि अगर दो एलिमेंट है let's suppose कार्बन है यहाँ पे हाइड्रोजन है तो कार्बन को हाइड्रोजन के साथ इस तरीके से जोड़ना है कि वो जल्दी ब्रेक ना हो मतलब एक तरीके से बॉंडिंग करना है बॉंडिंग जैसे हम लोग बोलते हैं ना कि दो इंसान है ठीक है एक हस्बन एक वा और इसमें आप देखोगे और अब जैसे देखा जाए तो इसके लावाए ऐए आयोनिक बॉंड होता है जो आपने पिछले चाक्टर में पढ़ा होगा आयोनिक पमपाउंड में जो बाइनक बार पत रहे हैं कार्बन कंपाउंक के बारे में पढ़ रहे हैं और गयानिक भीच में अगर शेर हो रहे हैं एक दूसरे के साथ तो वो जो बॉंड कहलाएगा तो है गजामपल के तो है उसका जो सबसे पहला जो शेल है, ठीक है, उसको complete करने के लिए एक और electron चाहिए, तभी तो जाकि दो होगा, उसका duplet complete होगा, आपको बता न, duplet and octet, यह आपने पढ़ा हुआ basic chemistry है, ठीक है, तो duplet complete करने के लिए उसको एक electron की जलत पड़ेगी, तो यानि यह वाले hydrogen को इसकी एक electron की जलत पड़ेगी, और यह वाले को इसकी, तो यह दोनों एक दूसरे के साथ जुड़ जाएंगे, और क्या बना लेंगे, एक bond तयार कर लेंगे, कि भाया तु मेरे को एक देते रहे न, मैं तो यह दोनों आपस में जुड़ गए, और यहाँ पे क्या बन गया, एक दूसरे के बीच में यह लो कोवैलेंड बॉन्ड, इसी को हम लोग बोलते हैं कोवैलेंड बॉन्ड, मतलब इससे एक चीज़ क्या पता चला, इससे एक चीज़ पता चला, कि दो वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं, जैसे इसके पास दो है न, एक इसका हीट्रोजन, एक इसका हीट्रोजन का, तो तो वैलेंस इलेक्ट्रों मिल के क्या बनाता है एक सिंगल बॉंड बनाता है वैसे चार अगर ऐसे आ जाएंगे तो क्या बनाएगा डबल बॉंड बनाएगा तो जैसे ऑक्सिजन होता है तो ऑक्सिजन में आप देखोगे तो ऑक्सिजन की जो वैलेंसी होती है वो टू होती ह 2,6 is the electronic configuration 8 atomic number होता है 2,6 तो 2 electron चीए उसका octet complete करने के लिए तो 2 is the valence electron तो इसके पास 2 electron है इसके पास 2 electron है तो एक दूसरे को 2 electron देंगे मतलब इसके पास 2 और इसके पास 2 मतलब total कितने हुए? 4 और 4 से कितने bond बनेगे? इससे 1 बनेगा इससे एक बनेगा, यानि double bond मनेगे इसके लिए oxygen और oxygen के बीच में तो जो bond होता है वो double bond होता है, correct है? समझ में आया कि oxygen जो है ठीक है? और दूसरे oxygen के बीच में जो bond होता है वो double bond होता है इसलिए यहाँ पे O double bond O लिखा हुआ है वैसे nitrogen के case में अब nitrogen का जो atomic number होता है वो 7 होता है, इसके लिए इसका balance electronic configuration जो आएगा 2,5 कितना आएगा? 7 मतलब 2,5 आएगा मतलब update complete करने लिए 3 चाहिए तो 3 अगर चाहिए इसको, ध्यान से देखना अगर इसको 3 चाहिए, मतलब nitrogen के पास कितने हो जाएंगे? 3 ठीक है? और इस nitrogen के पास कितने हो जाएंगे? 3, तो यह 1, 2, 3 तो इस तरीके से क्या बनाएगा? यह triple bond बनाएगा, तो इसके लिए nitrogen और nitrogen जाब अपस में जूडते हैं, तो triple bond से जूडते हैं triple bond क्या है? यह equivalent bond यह single bond, double bond, triple bond उसी प्रकार यहाँ पे, यह क्या है? देखा हूँ structure है? this is nothing but the CH4, methane तो यहाँ पे आप देखोगे, एक carbon उसके बाजू में 4 hydrogen, तो 1, 2, 3, 4, तो यह 4 है तो इसके लिए हम लोग बोल सकते हैं कि carbon के पास 4 hydrogen है, मतलब 4 bond बना रहा है तो हम लोग क्या बोलेंगे? इसको tetravalent tetravalent क्यों? carbon की valency पहली बाद तो 4 है 4 चाहिए complete करने के लिए, या फिर 4 वो दे देगा duplet complete करने के लिए, तो obviously इसके पास 4 hydrogen single single के form में जूड़ सकते हैं तो यह CH4 बन रहा है, जो कि एक tetravalent compound मनेगा, CH4, विथेन समझ में आ गया, तो किस प्रकार bonding होती है और किस प्रकार अलग-अलग elements में जो आपक में bonding करते हैं, वो कैसे होती है और किस प्रकार 2 valence electron से आप एक single bond बना सकते हो, मतलब बनता है, वो आपको मैंने बता दिया, explain कर दिया समझ में आ गया, तो ये था हमारा carbon compound के बारे में चीज़े और साथी में उसके bonds के बारे में चीज़े ये आपको clear हो गई होगी, तो आगे बढ़ते हैं next topic में जाते हैं, समझ में आ रहा है, तो आप लोग अब चलो बात कर लेंगे, यहाँ पर carbon की, जैसे मैंने बोला कि carbon से ही carbon compound बन रहा है, carbon अगर नहीं है किसी भी compound में, तो वो carbon compound नहीं है, तो carbon एक versatile element है, क्या है, एक versatile element, क्यों कहा गया इसको versatile element, क्योंकि ये एक ऐसा element है, जो जाधतर पाये जाता है, compounds के बीच में, इसी लिए आप देखोगे, कि carbon जो है, वो हर जगा पाये जाता है, जैसे example के ज़र में बात करें, कि दुनिया में जितने भी living thing present है, यह सभी के सभी किस से बने हुए है, carbon से बने हुए है, किस से बने हुए है, carbon से, अगर आप देखोगे, इंसान का शरीर, एक जानवर का शरीर, एक plant का शरीर, अगर आप देखोगे, तो majority of the living organisms, जो हम लोग है, हम लोग किस से बने हम लोग carbon से ही बने, आप बोलो कि सर, carbon से कैसे बने है, तो मैं आपको protein fats क्या है, carbon, CHO, CHO, यान मतलब उसमें carbohydrates में भी अगर आप देखोगे, तो carbon present है, मतलब इसके अलाब और भी elements है, hydrogen है, oxygen भी है, लेकिन carbon है, तो आप देखोगे, दुनिया में जितने भी जीवित हैं, अगर उसमें आप search करोगे, तो आपको एक element carbon मिलेगा, और अगर एक element carbon आपको देख रहा है, इसका मतलब वो क्या है, वो एक carbon compound है, और इसलिए carbon एक versatile element है, it is present everywhere, ठीक है, it is present everywhere, तो जितने भी millions of molecules अगर आप देखोगे, जैसे एक छोटा सो छोटा molecule CH4 मिथेन जो होता है, उससे लेकिए DNA molecule तक हमारे शरील में genetic information DNA के फ़र में, डियाउक्सिर आइबो nucleic acid के फ़र में present है, खरेक्ट है, DNA के फ़र में present है, अब यह यो मिथेन है न भईया, यह मिथेन CH4 होता है, और CH4 से लेकिए जो DNA है, यह सभी के अंदर क्या present है, दोस्तों carbon present है, इसका मतलब यह carbon जो है, यह बहुत ही खतरना का element हुआ, जहां जहां जाओगे मुझे ही पाओगे, carbon तो ऐसा बोलता होगा न, कितना इसका definition भी पूछता है, catenation का, that is the ability of the carbon to make a long form chain by a strong covalent bond, it is known as the catenation, इसका definition एक लाइं का पूछता है, तो जरूर से definition पड़ लेना, यह definition आता है, catenation का, इसको इह IMP mark करके रखो, definition याद कर लेना आप लो, ठीक है, तो catenation की property होती carbon के, इसलिए उससे वो क्या करता है, एक strong form of carbon chain को create कर सकता है, चाहे वो straight chain हो, चाहे वो branched हो, चाहे वो एक cyclic या फिर रिंग structure हो, तो वो बना पाता है, इसलिए carbon के पास एक बहुत ही दिल्चस्पर प्रापर्टी है, carbon जो होता है, वो normal तोर पर single भी हो सकता है, मतब single bond भी बना सकता है, double bond भी बना सकता है, triple bond भी बन यहाँ पर एकी डैश है, यहाँ पर मतलब सिंगल बॉंड है, यह ओ गया structural formula, that is nothing but the ethane का, ठीके, लेकिन अगर मुझे इसको double bond बनाना, तो मैं क्या बनाऊँगा, CH3, जैसे मैंने बोला, कि अगर मेरे को एक bond चाहिए, तो एक bond कितने valence electron से बनता है, 2, तो यहाँ पर अगर एक hydrogen और एक hydrogen कम कर दू, दोनों साइड से, तो 2 valence electron निकल गए, मतलब hydrogen 2 निकल गया, मतलब balance electron ही है न वो, तो 2 valence electron निकल गए, मतलब एक bond बढ़ जाएगा, मतलब 2 hydrogen atom से एक bond जो है, बनता है, तो इससे यह पता चला, कि CH3 को अगर ने CH2 कर दू, और यहाँ पर भी CH3 को CH2 कर दू, तो इससे क्या हो गया, कि आपके दो-दो, यहाँ से एक hydrogen, यहाँ से एक hydrogen, गायब हो गए, मतलब कम हो गए, अब वो कम हो गए, तो कहीं भी तो convert होंगे, तो वो जो कम हो गए, उससे आपका एक bond बढ़ जाएगा, तो यहाँ पर एक्स्टा bond बन गया, तो यह बन गया, CH2, CH2, इसका नाम क्या था, जैसे मैंने बोला, यह था आपका single bond ethane, तो यह क्या कहलाएगा, double bond है, क्या कहलाएगा, बताओ, आपने पढ़ा हुआ यह सब चीजे, ethane कहलाएगा, single bond ethane, यह ethane, वैसे ही, अगर मुझे इसको triple bond बनाना है, तो मैं क्या बनूँगा, एक एक hydrogen और कम कर दूँगा, तो मैं CH3 जो था, पहले CH2 तो था, इसको आप मैं बना दोंगो CH, और यहाँ पर भी CH2 था, इसको मैंने CH किया, मतलब यहाँ से यह hydrogen, यहाँ से एक hydrogen और कम हो गया, जब दो hydrogen और कम हो गया, तो उसे एक bond और बन जाएगा, तो दो bond तो पहले से था, अब एक और bond बना दो यहाँ तो यह हो गया, CH triple bond CH, अब जैस यह ethane था, तो यह ethane हो गया, और यह क्या बन जाएगा दोस्तों, यह बन जाएगा आपका ethane, क्या बन जाएगा, ethane बन जाएगा, तो यह आपका single bond, double bond and triple bond, this is the examples, if question comes in your exam, कि explain करो, इसका single, double and triple example के साथ, तो आप explain कर सकते हो, ethane, ethane and ethane, this is the structural formula as well, और यह आपका bond बना सकता ह मतलब हमें इस एक चीज़ क्या पता चला, कि जो carbon atoms होते, बाफ करना, carbon compound जो होते हैं, वो single bond भी बना सकते हैं, double bond भी बना सकते हैं, और यहाँ पे आप देखोगे, तो triple bond भी बना सकते हैं, उनके पास को capability होती है, correct है, समझ में आ रहा है दोस्तों, clear है यहाँ तर, कितना easy त मेहनत, ठीक है, इसके पहले भी हमने यह चापर पढ़ाया हुआ, पढ़ा के complete किया हुआ है, जब हम whiteboard से पढ़ाते थे, वैसे तो आराम कर सकता था, लेकिन चलो, एक बार और पढ़ा के complete कर देंगे, क्योंकि आपको पढ़ना है, अच्छी तरीके से, अब चलो, आगे बोलते हैं, दोस्तो, हाइडरो कारबन, और अभी-अभी आपने एक इक्जाम्पल पढ़ा था, अपने एक्जाम्पल पढ़ा था, हाइडरो कारबन में, अभी-अभी जो पढ़ा, एक्जाम्पल के उधर पर मैं बात करू, जितने भी अलकेन होते हैं, ठीक है, और जितने भी alken होते हैं और जितने भी alkyns होते हैं ये सभी के सभी क्या होते हैं these are nothing but the hydrocarbon these are the examples these are the examples of hydrocarbon क्योंकि just so hydrocarbon का definition मैंने क्या बोला कि any compound having hydrogen as well as carbon atom ठीक है hydrogen भी है carbon भी है तो उस compound को मैं क्या बोल रहा हूँ hydrocarbon बोल रहा हूँ अलकेन है अलकीन है और अलकाइन है ठीक है अब जैसे अलकेन का example मैंने अभी अभी आपको पढ़ाया क्या पढ़ाया अलकेन का मतलब क्या होता है single bond to ethane is the best example लिख सकते हो तो यहाँ पर ethane example लिख लो यह आपका ethane example के तौर पर लिख सकते हो और इसका structure formula भी लिखना है तो लि ही है that is nothing but what your hydrocarbon बच्चा समझ में आ रहा है वैसे यहाँ पर मुझे बताओ अलकीन के लिए क्या हो जाएगा formula यह इथेन का ethane हो जाएगा और यह हो जाएगा CH3 double bond CH2 ठीक है थोड़ा सा देखो ध्यान से CH2 double bond CH2 वैसे तीसरा जो condition है वो अलकाइन है तो यह हो जाएगा दोस् में Ane होता है यह Ene होता है यह Yne होता है first single bond double bond triple bond तो यह क्या हो जाएगा CH triple bond CH correct एक एक hydrogen कम होते जा रहे है अब इस ही hydrocarbons के अंदर अगर आप देखोगे दोस्तों एक चीज में आपको बताना चाहूंगा यहाँ पर एक सेकेंड बस रुप जाओ आफ लोग इस ही hydrocarbons में हम लोग systematically classification point of view अगर हम बात करें तो hydrocarbons are divided into two main categories hydrocarbons जो होते हैं वो दो main categories में divide होते हैं कौन से वो main category है एक है और आपका saturated hydrocarbons दूसरा है आपका unsaturated hydrocarbon का अब यह saturated क्या होता है? Unsaturated मतलब क्या होता है? थोड़ा confusion होता है na तो मैं आपको simple language में करके देता हो saturated hydrocarbon का मतलब होता है जितने भी hydrocarbon जिसमें single bond present है वो रहता है आपका saturated hydrocarbon simple, सबसे simple language 10th में हो, तो basic पढ़ा रहो अभी तो जब हाप 11th में जाओगे, थोड़ा और advance में पढ़ाओँगा अभी कोई tension ने की जोड़ाती है, जितना आपके syllabus point of view एक्जामने आता है, वो चीज में बता रहो तो जैसे मैंने बोला, कि saturated मतलब क्या होता है saturated hydrocarbon are those hydrocarbons having carbon and hydrogen but it consists of a single bond compound example के तौर पे अगर मैं बाप करूँँँगा यही ले लो CH3, CH3 तो यह क्या है दोस्तो, यह एक single bond compound है तो यह हुआ single bond hydrocarbon तो इसको हम क्या कहेंगे it is a saturated hydrocarbon यह क्या कहलाएगा, इथेन जो होगा इसका नाम क्या है, इथेन तो इथेन जो है दोस्तो, यह एक saturated hydrocarbon है, तो इससे एक चीज और सिखने मिला हमें, क्या सिखने मिला कि जितने भी जितने भी क्या, अलकेन होंगे जितने भी अलकेन होंगे ये सभी के सभी क्या होंगे saturated होंगे भाईया जैसे मैंने बोला कि single bond is saturated hydrocarbon तो single bond कौन होता है सिफ alken नहीं होता है तो alken जितने भी दुनिया में present है कौन है alken methane, ethane, propane, butane, hexane, eptane जो भी है octane, nonane, decane से लेके जो भी आगे बढ़ते जाओ, ये सभी के सभी alken होते हैं और वो क्या होंगे saturated hydrocarbon that is having only one bond that is single bond correct है, समझ में आ रहा है यहां तक कितना easy है, ठीक है, आगे बढ़े अब ये आगे दुस्तरा वाला part, क्या है ये unsaturated, भाईयो ये unsaturated क्या होगा तो थोड़े जिमाक लगाते हैं, जैसे मैंने बोला कि तीनी चीज़ होते हैं, alken, alken और alken, तो जब saturated ने alken के ओपर कबजा जमा लिया, तो बचा हुआ दो किसके पास जाएगा, unsaturated के पास मतलब जो alken होते हैं, ठीक है, alken जो होता है और साथी में alken जो होता है, यह दुनिया में जितने भी alken और alken present है यह सभी के सभी क्या है, यह unsaturated hydrocarbon है, तो इससे एक चीज़ ओर क्या पता चला, यानि कि जैसे हम लोग में बात किया अभी अभी, क्या बात किया, ध्यान देना थोड़ा, थोड़ा सा ध्यान देना यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ, जैसे मैं अभी अभी बात किया, कि saturated में single bond होता है, और तभी वो alken है, तो ऐसे ही unsaturated में alken और alken का बात किया, तो इसका मतलब क्या है, जितने भी hydrocarbons के अंदर double bond होगा, ठीक है, और साथी में triple bond होगा, तो यह जो यह जो compounds होगे, यानि यह जो hydrocarbons होगे having the hydrogen and carbon atoms which we called as unsaturated hydrocarbons, तो examples क्या लिखेंगे हम लोग जैसे ethane लिखा, हमने single bond वाला saturated के लिए, वैसे unsaturated के लिए, CH2 double bond CH2, तो यह आपके लिए क्या है, यह आपका कही सारे और चीज़े, प्रोपीन है, प्रोपाईन है, ब्यूटीन है, ब्यूटाईन है, जो भी आप बढ़ाओ carbon तो चलेगा, तो यह इथीन हो गया या फिर इथाईन हो गया, यह दोनों क्या हो जाएंगे, यह एक unsaturated hydrocarbons हो जाएंगे, क्यों, double bond है, तो कभी-कभी classification exam में आ जाता है, आपको बहुत सारे compound, याने hydrocarbons दिये होते हैं, किसी में single bond लगा होता है, किसी में double लगा होता है, किसी में triple लगा होता है, यह सब लगा होता है, correct है, अब यह जो balls लगे होते हैं, यह आपको question पूछा जाता है कि identify which is saturated and unsaturated hydrocarbons, तो सबसे simple तरीका मैंने बोला, क कैसे, कि अगर एक dash है, यानि एक single bond लगा है इसमें, तो वो हो जाएगा saturated hydrocarbon, अगर कहीं पर double bond दिख रहा है, कहीं पर triple bond दिख रहा है, तो समझ जाने कि वो unsaturated hydrocarbons है, बस इतना ध्यान में रख लो, बहुत आपके marks अच्छे बन जाएंगी, अगर questions इसमें से आते हैं तो, स समझ में आगया है, दोस्तों, यहां तक, comment करते हैं, अगर समझ में आगया होगा है, हम आगे बरदे हैं, अभी देखो, बहुत सारी चीज़े पढ़ नहीं, अभी तो यह शुरुआत हुए इस chapter की, बहुत मज़ा आएगा, ठीक है, लंबा चाप्टर है, बनेगा लंबा व कि अगर मैं बात करूँ, तो ब्यूटेन को मैं ऐसे लिख सकता हूँ, CH3, CH2, CH2 and also CH3, तो ब्यूटेन का है, C4H10 है, मतलब 4 कारबन और 10 हाइडरोजन, 1 कारबन, 2 कारबन, 3 कारबन, 4 कारबन, 4 कारबन लिख दिये, 3 हाइडरोजन, 2 प्लस 5, 6, 7, 8, 9, 10, मतलब यह हो गया, C 4H10, तो यह मैंने लंबे फॉर्म में लिख दिया, दिख रहा है, एक के बाद, एक के बाद, तो यह क्या कहलाएगा, यह आपका कहलाएगा, यह भी ब्यूटेन ही है, लेकिन यह कहलाएगा आपका स्ट्रेट चेन, यह क्या कहलाएगा, स्ट्रेट चेन, क्यों स्ट्रेट च CH3, T, CH3, ठीक है, CH3, कितना हो गया, CH यहाँ पर आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा, CH, ठीक है, count करो, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 और 4 कारबन, तो यह भी तो C4H10 नहीं हुआ, जैसे यह C4H10 है, यह भी तो C4H10 हुआ, तो यह क्या कहलाएगा, यह भी तो ब्यूतेन ही है भाईया, यह भी क्या है, ब्यूतेन ही है, लेकिन यह क्या है दोस्तों, यह एक ब्रांच चेन है, क्यों ब्र यह चैन है बताव देखके थोड़ा सा ध्यान देना जैसे यह इस्ट्रेट चैन अपका यह कारवन कंपाउंड वा क्योंकि एक चैन में बन रहा है वैसे इसको मैंने ब्रांचिंग दे दिया मतलब जैसे पेड के तने में से स्टेंब में से ब्रांचेस निकलते हैं एक स्टें वह ही है मतलब देखा जाए तो इसका जो फॉर्मूला बनेगा वो सीपोर अच्टें नहीं बनेगा लेकिन इसको लिखने का तरीका हमारे साइंटिफिक लैंवेज में केमिकल थोड़ा थ्यान देना कभी भी स्टेट चैन बनता है तो उसका नाम हम लिखते हैं एंसे तो ए इसको लिखते हैं आई सो से तो यह घाएगा आइसो ब्यूटेन नहीं व्यादर रहेगा यह हो जाएगा आपका अनब्यूटेन योज़ा अपका आइसोग्यू समझ में आ गया कितना सिंपल था यह लिए लानिग बट दृत चेन और ब्रांच चेन कारबन कंपाूंस करेक् तो देखो यहां पर अगला जो टॉपिक है दिज़ रिंग ओफ कार्बन आटम या फिर रिंग ओफ कार्बन कंपाउंड अब जैसे एक एक्जाम्पल है यहां पर मैं आपको समझाता हूं साइकलो हेक्जेन अब रिंग का मतलब क्या होता है श्ट्रेट आपने देख लिए कि दो कार्बन, तीन कार्बन, चार कार्बन, पाच कार्बन और यहां पर इतना बन रहे एक दो तीन चार एक और बनेगा यहां पर बीच में देखो ध्यान से यहां पर एक और कार्बन बनेगे तो तोटल कितने होगे यहां पर तीन उपर तीन नीचे छे कार्बन बनेगे यहां पे एक हाईडरोजन यहां पे हाईडरोजन और अगें यहां पे ऐक हाईडरोजन इहां पे तो अगर इसको आप देखोगे यह दिखे的人 में बहुत खतर्मान बन गया दिख रहा ही है लिए कितना इजी था सिंपल है न लॉजिक क्या मैंने बोला कि रिंग जैसा बनना चाहिए तो रिंग वाफ कार्बन आटम मतलब कार्बन कार्बन इस तरीके से जूड़ेंगे कि उसका एक चेंग बनेगा आपस में क्या बनाएं इसके पाज 6 कार्बन है 12 ही दो सीख एच्ट वेल और इसका नाम होता है जोस्तों साइकलो एक्शेन क्यूंकि यह चेंग बन गया साइकलो और हैग्शेन इसलिए क्यूंकि 6 कारबन है तो आपको पता है छे कारबन का अलकेन क्या होता है चेंग और होता है जैसे चार मतलब यहाँ पर है मेरे पास बेंजीन का अब यह बेंजीन आपके लिए बहुत इंपॉर्टनेंट है पुस्ता भी कभी structure ट्रॉक करने के लिए तो बेंजीन कैसे ट्रॉक करोगे जैसे इसमें यहाँ पर जितने कार्बन है उत्रे ही हाइड्रोजन है तो यहाँ पर क्या करना पड़ेगा तो एसे हम क्या कर सकते है इसमें हम यहाँ पर 12 ता यहाँ पर 6 होगे तो मतलब 6 हाइड्रोजन निकले तो 6 हाइड्रोजन निकले मतलब 3 बॉन्ड बन सकते है तो एक बॉन्ड का 2 बॉन्ड बन सकता है मतलब तोटल 3 यहाँ पर डबल बॉन्ड आ जाएंगे कैसे बनेंगे देखो यह कार्बन है यह कार्बन है कीई और विकार बने और यहां परको डिशेर से बना लें न सकता है यह मतलब एक एक यह हाइट्रोजइन वेल्कुल दे सकता हो, दे दिया मैंने एक एक hydrogen, मैंने दे दिया, लेकिन ये structure सही है, नहीं या, सही नहीं, क्यों, क्यों कि या, अगर आप वालेंसी बनाने की कोशिष करो, वालेंसी क्या होता है, आप जानते हिए, कार्बन के पास चार वालेंसी होनी चाहिए, तो यहां पर बढ़ा दो, alternate में, एक बोट यहां बढ़ा दो, और एक बोट यहां बढ़ा दो, बन गहिल्पिक कारवन के पास, एक दो- impat-क कर दो-स यहां, दो-स यहां पर भी इँ 003200,- सब के पास चार-चार-बैंस या गए, मतलब यह जो structure बना, यह complete structure बना है, balance structure बना है, और इसी लिए इसका नाम रखा गया है, benzene C6H6, जो की एक cyclic, क्या है, double bond structure है, किसका carbon compound का, and that's why, this is known as the ring compound, जिसमें पहला example, cyclohexane था, दुसरा है benzene का C6H6 वाला, तो यह इसको याद कर सक सकते हैं, correct है, यहां तक समझ में आ गया, दो example, बहुत बैजरीन तरीके से पढ़ाते हैं, थोड़ा, screenshot ले सकते हो, ठीक है, लेलिया, screenshot आगे बरते हैं, चलो, अगला, क्या topic है, चलो देखते हैं, अगला topic क्या है हमारे पास, जो कि यह functional group, यह one of the most important topic of this chapter, functional group, इसको समझना ज्यादा important हो जाता है, क्यों, देखो, देहां से समझना इसको, अब जैसे की, आप देखोगे अगर, functional group in carbon compound, अब carbon compound में functional group क्या होता है, तो functional group is nothing but एक ऐसा group है, जिसका function बहुत ज्यादा important है, अब कैसे important है, क्योंकि इसमें क्या होता है, कि बहुत सारे hetero atoms आ जाते हैं, जैस होता है, सबका एक आपना group होता है, जैसे आपने modern periodic table अगर पढ़ा है, तो halogens का एक group होता है, metals का group होता है, non metals का group होता है, तो उसी प्रकार यहाँ पे बहुत सारे groups होते हैं, जिसको हम लोग functional group कहते हैं, तो यह functional group में कौन-कोन होते हैं, halogen group होता है, oxygen group होता है, और एक nitrogen group होत लिखते हैं ह-A-L-O, that is nothing but the halo, halogen का G-E-N हता दिया, तो क्या बचा, halo बचा, तो वैसे क्लोरिन का क्या लिखोगे आप, halogen का halo लिखा, तो क्लोरिन का क्या लिखोगे, क्लोरो, ठीक है, ख्लोरो, ठीक है, फिर ब्रोमीन का ब्रोमो और आयोडिन का आयोडो, तो chloro, bromo, iodine, chlorine का chloro लिखा, bromine का bromo लिखा, iodine का iodine लिखा, उसी प्रकार, उसका एक structural formula भी बनेगा, तो halogen के लिए हम लोग लिखते हैं X, याद रखना, X is the symbolic formula, और we can say the structural formula, X, ठीके, ये किसका होता है, halogen group का होता है, जिसमें chlorine के लिए CL लिखेंगे, डैश मार के, BR के लिए BR, bromine के लिए BR, और iodine के लिए I, ठीके, condensed formula, direct same ही रहेगा, ठीके, अब alcohol, alcohol आपको पता है, ठीके, अब alcohol मतलब वो दारू नहीं, actually alcohol से आपका जो दारू है, वो बनता है, उसमें कुछ percentage of alcohol होता है, लगबग, पता नहीं, 5-10% होता होगा, तो इतना idea नहीं है, अलकोल का, ले जाता है, इसके लिए आपने देखा होगा, बहुत सारे CS3 के आगे OH लगा, तो वो बन जाएगा methyl alcohol, तो जब भी किसी के आगे, मतलब किसी भी alkyl group, ठीके न, किसके भी आगे OH लगा होगा है, तो वो क्या कहेगा, कहलाएगा, alcohol कहलाएगा, यानि उसको condensed formula भी OH होता है, next यह nothing but your aldehyde, फिर ketone होता है उसी प्रकार, तो C double bond O, और यहाँ पे भी आपका R होता है, यहाँ पे भी R हो सकता है, तो यह R is nothing but R represents the alkyl group, तो इसके आगे alkyl लग सकता है, इसके आगे alkyl लग सकता है, alkyl मतलब CS3, C2H5, C3H7, कि कि न, इस प्रकार से चीज़ें लगती है, तो अगर C double bond O, या फिर C O, जिसको बोल सकते हैं, वो अगर है, तो वो keto ने, उसी प्रकार कार्बोग्विलिक एसिड, C double bond O, OH, यानि C double OH है, तो C double OH है, तो वो एक क्या है, कार्बोग्विलिक एसिड का group है, फिर ether होता है, ether में O dash, यहाँ पे R आ जाएगा, यहाँ पे भी R आ होता है, साथ में O होता है, और दोनों साइड डाश होता है, यानि अलकाइल ग्रूप के लिए, C double OH जिसको बोलते हैं, तो वो रहेगा आपका ether and last में, nitrogen का जो group होता है, तीसरा नमबर का वो होता है, amines, तो amines के case में अगर मैं बाते हो, तो वो होता है, NH2, अगर किसी के अगर मैं आपको पूछू, CHO, CHO क्या है, aldehyde, C double OH क्या है, काबोकजिलिक असिड ग्रूप है, OH क्या है, alcohol ग्रूप है, तो यह से दिमाफ में चलना चीए, अब इसी के base पे हमारा जो अगला topic हो किये, दोस्तो, homologous series वो base है, तो क्या होता है, homologous series, बहुत simple सा इसका explanation है, non-chains having sequentially increasing length, is called homologous series, मतलब यह तो definition मैंने बता दिया, लेकिन सरल भासा में, जो एकदम normal सा बुलने माला जो भासा है, उसके हिसाब से अगर मैं इसकी बात करूँ, तो यह क्या है, हमारा जो homologous series है, वो क्या है, यह एक ऐसा series है, यह एक ऐसा series है, जो की कैसे बनता है, it is formed by joining the same functional group, मतलब same functional group अगर लग रहा है end में, ठीक है, functional group join हो रहा है, किसी भी alkyl group के साथ, और वो बार बार replace हो रहा है, किसको replace करेगा, hydrogen को replace करेगा, तो hydrogen को replace करके, खुद अपने आप आजाएगा, और उसका length बढ़ता जाएगा, तो उसी को हम लोग बोलते है, homologous series, अब यह definition हो गया, लेकिन definition से कुछ खास आपको समझ में नहीं होगा, बराबर है, अब definition से, मैं आपको examples में लेके जाता हूँ, और इतमें आपको बताता हूँ कि homologous series actual में होता क्या है, तो जैसे पहला example है, homologous series of alcohol, homologous series of alcohol, तो जैसे मैंने बोला, कि homologous series क्या होता है, एक alkyl group के आगे क्या लगता है, same functional group लगता है, तो समझ लोग कोई एक functional group ले रहे हैं हम लोग alcohol का, तो मुझे पता है कि मैंने ले लिया पहले methyl, CH3 मतलब methyl होता है, methyl के आगे OH लगा दिया, तो यह क्या बन गया दोस्तों, यह बन गया आपका methyl alcohol, CH3 OH, methyl alcohol बन गया, अब CH3 के बाद जो अ इट Mayor का, बिठाइब का बड़ा कोन आएगा, इथाईल, CH2 OH फिर उसका बड़ा फाइज कोन आएगा, प्रोफाइल, CH2, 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 CH2 OH, फिर चार कार बन वाला, वाला, व्यूटाइल, CH3, CH2, CH2, CH2 । फिर OH, फिर सिज पेंटाइल, CH3, CH2, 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 CH2 возду फिर OH, तो ऐसे एक जो ग्रुप है, functional group जो है, वो same रह रहा है, functional group OH, OH हर जगा सेम है, लेकिन आपका जो alkyl है, पहले methyl था, फिर ethyle था, फिर propyle होगा, फिर butyle होगा, pentyle होगा, hexyle होगा, septyle होगा, hectyle होगा, octyle, नेना, जो भी है, ठीक है, समझे आ रहा है, feeling समझे रहे हैं मेरा, तो वो ही सब ची फिर propane आएगा, butane आएगा, pentane आएगा, hexane, ठीके ना, hexane के बाद, heptane है, फिर octane है, nonin है, deccan है, यह 10 तक होते हैं, तो आप इसको याद कर सकते हो, आपके book में दिया हुआ है सब चीज, आप अच्छी तरीके से पढ़ सकते हो, clear है, clear है, दोस्तों, उमीद करता हूँ कि यह चीज आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा, यहाँ तक, clear हो गया, समझ में आ गया यहाँ तक, अब आगे बढ़ जाते हैं, किस पर जाएंगे बताओ, किस पर जाएंगे हम लोग, अब जाएंगे हमारे अगले, किस के उपर, topic के उपर, तो हमुलाद यहाँ टूटोरियल, correct है, तो एक नाम दिया जाता है, ताकि लोग उसको identify कर पाएं, उस नाम से उसको बुला पाएं, ठीक है न, अगर किसी का नाम नहीं रहेगा, तो मेरे को, कोई बुलाएगा कैसे, अभी आप स्कूल में हो, तो आपकी teacher आवाज मारती है न, ए अखिले से दे सकते हैं, तो generally nomenclature दिया जाते हैं, दो तरीके से, जैसे हमारे घर में आप देखोगे, हमारा जो नाम होता है, एक स्कूल में अलग नाम होता है, ठीक है न, जैसे स्कूल में किसी का नाम है, समझ लो, राकेश, ठीक है, तो घर पे उसको यह राक्या बोलते हैं, ठीक होता है, आपके certificates पे, तो उसी प्रकार यहाँ पे नomenclature में, carbon compound में भी दो नाम होते हैं, एक होता है आपका common name, और दूसरा जो होता है, वो होता है, एक होता है common name, दूसरा होता है IUPAC name, तो यह होता क्या है, तो सबसे बेर में बात करूँ जैसे हमने कुछ example point of यह पढ़ने alcohol, इसका नाम क्या लिखा हमने, methyl alcohol, correct है, यहाँ तक आपको समझ में आरा, कोई परशानी नहीं होगी, this is nothing but the methyl alcohol, तो यह जो methyl alcohol जो यह मैंने लिखा है, यह actual में क्या है, इस चीज़ का यह है common name, यह क्या है दोस्तो, common name, अतलब यह इसका common सा नाम है, जो हर जगा चल जाएगा आप कहीं पर जाके methyl alcohol बोलोगे, तो लोग को समझ में आएगा, लेकिन अब यह मार्केट में जाओगे, तो ऐसा मत बोला, methyl alcohol जाएगा, यह वो ऐसा नहीं मिलेगा, वो कोई प्रॉपर जगा जहां पर उनका knowledge हो, ठीक है, यह methyl alcohol क्या होता है, it is a type of alcohol, जो generally cleaning purpose के लिए यूज किया जाता है, chemical industries में, factories में, तो आप ऐसी जगा जाओगे, जहाँ पर वो सब सामान मिलता रहेगा, तो ही लोग methyl alcohol समझ पाओगे, यह तो नॉर्मल यह आप कोई सबजी मार्केट में जाके बोलोगे, यह मेरे को methyl alcohol दे दो, कोई देगा, यह नहीं देगा, वैसे नमक होता है ना, NaCl, sodium chloride कहा जाता है नमक को, ठीक है, मैं इसकी बात निकर रहा हूँ, मैं अलग example बोल रहा हूँ, sodium chloride, आयोनी compound यह अलग बात है, लेकिन ऐसे नॉर्मल तर पर पूछ रहा हूँ कि आप sodium chloride, किसे scientist को बोलोगे, किसी पड़े लिखी इंसान को बोलोगे, जिसको science का knowledge है, त बोलेगा, भाई, क्या कर रहा है, sodium chloride का पहली बार नाम सुना, क्या है यह, तो sodium chloride is nothing but your नमक, तो नमक आपका common name है, लेकिन sodium chloride is the chemical name, उसी प्रकार, methyl alcohol is a common name, ऐसे इसका एक और नाम होगा, जो कि होगा, IUPAC name, तो इसका IUPAC name होता है, मैं आपको बताना चाहूँगा, इसका IUPAC, अब मैं आपको एक और चीज़ बता दो, IUPAC का एक full form होता है, जो कि होता है, international union of pure and applied chemistry, this is the full form, कभी-कभी एक marks के लिए, पूच लेता है, तो कोई बात ने आप इसको learn कर सकते हो, international union of pure and applied chemistry is the full form for the IUPAC, तो ऐसे IUPAC एगर आपको कोई पूछता है इस चीज़ का, तो मैं क्या पढता हूँगा, मैं आपको rules पढ़ाने वालो, आगला topic वो ही है, कि आप कैसे IUPAC लिख सकते हो, common name तो याद करना होता है, इसली याद हो जाता है, लेकिन IUPAC को निकालना पड़ता है, it is a maths, ये maths का जैसा example होता है, वैसे ही होता है, लेकिन इसका methyl alcohol common name है, तो IUPAC name क्या हो जाएगा, इस चीज़ का वो है दोस्तो, मिथेनॉल, क्या हो जाएगा, मिथेनॉल, तो ये मिथेनॉल मैंने कैसे लिखा, ठीक है, इसका ना मिथाइल alcohol कैसे पढ़ा, मिथेनॉल कैसे पढ़ा, तो उसके लिए बहुत तारे rules and regulation है, तो आपको याद रखना है, जैसे अभी एक और example बता देता हो, चलो, CS3, CH2, OH, तो ये आपका क्या है, CS3, CS2, दो carbon वाला क्या होता है, इथाइल होता है, इथेन होता है, CS3, CS3 होता तो इथेन होता, लेकिन एक hydrogen कम है, तो ये हो गया, इथाइल, ये क्या हो गया दोस्तो, ये इथाइल हो गया, OH लगा है, मतलब ये IUPAC ने, इसके लिए rules and regulation बने हुए, तो आईए जानते हैं, इस चीज का rules, तो IUPAC के लिए क्या rules है, कैसे आप इसको learn कर रख सकते हो, ये सभी चीज हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे, end तक देखना, क्योंकि अभी तो rules बताऊंगा, फिर उसके बाद कुछ examples भी हो, समझ लो, CH3, CH2, ये Oya chain, ये आपको ऐसा दिया रहेगा, ये आपको structural formula उसका लिखके दिया रहेगा, और आपको बोलेगा कि इसका IUPAC name पता लगाओ, पता लगाओ दया, what is this, what is the IUPAC name of this compound, अब बोलेगे, इसका क्या है, rules क्या है, तो rules पहला ये बोलता है, कि draw the straight chain, तो करोगे, तो carbon कैसे, count करोगे, यहाँ पे देखो, कितने carbon है, 1 carbon, 2 carbon है, मतलब ये 2 carbon का compound है, और मुझे पता है, 2 carbon का compound का नाम क्या होता है, ये इथेन, मिथेन एक compound होता है दू compound इथेन होता है, तो ये क्या बन गया? ईथेन, क्या बन गया ये? ईथेन, लिख दिया इथेन, अब उसके बाद क्या करना है? right name of alkane, मतलब जैसे मैंने बोला count carbon किया, count carbon के बाद आपको लिखना है उसका नाम, तो single bond है सब में, तो obviously यह alkane कहला रहेगा, तो इसके लिए हमने ethane लिखा, वैसि अगर इसके बीच में कहीं पर double bond होता, तो हम इसको ethane लिखते हैं, क्या लिखते हैं double bond होता तो alkenne लिखते हैं, मतलब ethane का ethane बन जाता, वैसि अगर triple bond होता, तो alkyne लिखना होता है, यानि ethane का ethane बन जाता, समझ में आ रहा है, तो अगर हमको देखना है कितने bond है, single bond है तो यह alkenne बनेगा, alkenne यानि कि ethane बन गया, तो carbon का ethane होता है, पीन कारबन होते हैं तो प्रोपेन बनता लेगिन अगर कहीं डबल बॉन्ड होता तो यह इथीन बन गया होता या तो ट्रिपल बॉन्ड होता तो यह इथाइन बन गया होता यह पहला बेसिक रूल संजा अब उसके बाद step number 2 में क्या करना होता है for functional group replace last letter e by the condensed name of functional group तो सबसे बेले चेक करना है कि functional group है क्या, तो यहाँ पर आप functional group देख सकते हो, यह OH है, यह मेरा functional group है, यह तो आपका alkyl group है ना, यह आपका functional group है OH, OH किसका होता है, alcohol का होता है, मैंने आपको याद करवाया था, थोड़े दिर पहले, OH मतलब alcohol, मतलब यह जो है alcohol बनने वारे, त तो OH, यानि कि जो alcohol था, उसका condensed name क्या मैंने बोला था, आपको लिखने के लिए, OL, that is, OL का मतलब होता है, alcohol, देखो यहाँ पर, यहाँ नहीं होगा तो मैं बताता हूँ, जैसे मैंने आपको बोला कि कभी भी alcohol आया, तो क्या लिखना होता है, आपको structure formula में OH लिखना होता है, और condensed formula में यहाँ पर OL लिखना होता है, ठीक है, alcohol, ठीक है, तो, देखो यहाँ पर ध्यान से, ठीक है, तो condensed formula आपको लिख देना है, OL, अब यह क्या बन गया, accept यहाँ पर एक और चीज़ है, रूल में एक और चीज़ लिखा, accept halogen, अगर halogen होता, मतलब CLVL होता है, यहाँ प अच्छे, देखो हर चीज़ बताऊं को, टेंशन मत लेना, आपके राउल सर है, तो टेंशन लेनी की जरूब नहीं है, अब देखो यहाँ पर, एक सकेंड, ठीक, देखो, समझ लो, ऐसा होता, CH3, CH2, और CL होता, मतलब यहाँ पर मैंने क्या किया, सेर एक्जाम्पल है, ले यह है तो इतेन, ठीक है? यह है, तो इतेन, तो इस केस में क्या करना है? इसमें लिखा है, except halogen, तो halogen जबी भी रगा, यह, CL मतलब chlorine है, halogen का group है, तो इसमें हम लोग को यह ए को मिटा के chlorine का chloro, जो है, वो ऐसा नहीं लिखना है, तो आपको क्या करना है? इस केस में जैसा थ प्रिफिक्स में लिखना है तो प्रिफिक्स में निखना है तो प्रिफिक्स में इतेन के आगे आ जाएगा तो क्या है वह वह लिखदो यहां पे 3 step number 3 क्या बोलता है number the carbon atom from functional group end जहां पर functional group लगा हुआ है वहां से numbering चालू करना है जैसे कि यह functional group लगा है तो carbon का सबसे पहला number इसका आएगा number 1 यह number 2 वैसे यहां पर functional group यह है तो number 1 carbon यह है number 2 carbon यह है अब जहां पर भी functional group attach हुआ है उस number का नाम लिख दो जैसे यह है first number पर फर्स्ट नंबर पर फर्स्ट carbon पर ओया हुआ है यह फंक्शनल ग्रूप लगा हुआ है तो यह हो जाएगा इथेन और यह जो ओयल आपने जो लिखा उसके बीच में एक डाश आ जाएगा और वन लिखा है और ओयल आ जाएगा जो पहले इथेनॉल डारेक लिख दिया था मैंने लेकिन वह ओयल कहां आया कई normal functional group है alcohol है अलडियाइड है कीटोन है तो आपको बीच में उसका नाम ढालना है जहाप्पर functional group रहएगा उसके पहले लेकिन अगर कोई हमारा halogene group है तो उसका नाम आगया आएगा धिज्व सामझ में गया तो यही तरीक़ा है कोई भी compound का carbon compound का IUPAC name लिखने का, तो चलो, अभी example solve करवाऊंगा, आपको समझ में आगा, this is the sum example इसको मैं solve करवात हूँ, आपके सामने इसमें से हो सकता है, कोई 1 या 2 exam में आचाए ठीक है, चलो, solve करेंगे चलो, सबसे पहले क्या है CH3, CH2, CH2, OH इसका मुझे IUPAC name बताना है, क्या बताना है यह सभी का, IUPAC name, पहले बाद तो क्या करना होता है सबसे पहला rule क्या बोलता है, कि हम लोग को carbon गिनना है, straight chain तो लिखा हुआ है आप carbon गिनो, एक carbon, दो carbon, तीन carbon कितने carbon है, तीन carbon, तीन carbon का क्या होता है दोस्तो प्रोपेन होता है, लिख दो प्रोपेन, ठीक है, उसके बाद सोचना होता है कौन सा functional group है, functional group कौन सा दिया हुए, OH, यानि alcohol है, और उसको लिखने के लिए हमें क्या करना होता है, last का E को मिटा के क्या लिखना होता है, OL लिख देना होता है अब ये चेक करना होता है, कि वो कौन से number पर आता है, और numbering कैसे करना है जहाँ पर functional group होता है, वहाँ से, तो ये number 1, ये number 2, ये number 3, तो number 1 पर आपका OH लगा हुआ है, तो ये आपका क्या हो जागा प्रोपेन, बीच में 1 आ गया, OL ठीक है, थोड़ा सावर मिटा तो, ठीक है, ये क्या हो गया, प्रोपेन 1 और all, OL all, तो प्रोपेन 1 all, ये L है, ठीक है, प्रोपेन 1 all is the IUPAC name of this compound, समझ में आ गया, वैसे second देखो, जैसे मैंने वोड़ा, सबसे पहले, long chain, straight chain, select करो, straight chain क्या है, ये वाला straight chain है, ठीक है, तो इसमें, कितने कार्बन है, एक, दो, तीन कार्बन है, मतलब इसका भी क्या आ जाएगा, प्रोपेन, ठीक है, प्रोपेन हो गया, उसके बाद क्या चेक करना होता है, कौन सा functional group लगाए, यहाँ पर OH लगाए, फिर से कोन है, उसको देना है, तो उसके नजदिक में आप देखोगे, तो इसको में क्या करता हूँ, number देता हूँ, that is, 1, 2, 3, समझ में आ रहा है, इसको में 1 देता हूँ, 2 देता हूँ, 3 देता हूँ, या तो इसको 1 दू, इसको 2 जो, इसको 3 जो, तो ये दोनों ही same condition में आता है, ये हमको एता carbon को numbering start करना होता है, जहां से हमारा functional groups नजदीक हो, वही rule है न, जहां पर functional group नजदीक परता है, वहां का carbon सबसे पहला start होता है, तो functional group यहां से भी नजदीक है, यहां से भी नजदीक है, दोनों के लिए same यह भी प्रोपेन अले लेकिन यह प्रोपेन व्ट अले परक्स्वरा तीशरा देखो CS3-CHO लिखा है अब इसको कैसे करेंगे दो कारबन है एक कारबन दो कारबन का मतलब क्या होता है इथेन, लिखदो इथेन, तो carbon मतलब इथेन, single bond यह है पहली बात तो, single bond यह तो इथेन आगए, double bond होतो तो इथेन हो जाता, तो इथेन है, फिर चेक करना है कि कौनसा functional group है, तो CHO है, CHO मतलब aldehyde, तो क्या करना है, last का E हटा के, aldehyde का condensed formula होता है, AL, जैसे alcohol के लिए OL होता है तो इथेन, लेकिन कौनसे carbon पे है, तो आप देखोगे, तो obviously यह हमारा पहला है, यह दूसरा है, तो पहले ही carbon पे आप देखोगे, यह है, तो इथेन, 1L लिखदो, या फिर इथेन, नल भी लिखोगे, प्रॉब्लम नहीं, इस कहला हम आप ऐसा भी लिख सकते है, इथेन, ठीक है, ऐसा भी लिख सकते है, कोई परशानी नहीं है, समझ में आ गया, चाओ था, क्या है, CS3, CS2, COOH, तीन carbon, क्या बन जाएगा, प्रोपेन, तीन carbon का हम लोग लिखेंगे, प्रोपेन, लिख दिया, प्रोपेन, अब प्रोपेन के बाद क्या चेक करना है, कौन सा functional group है, C C, W H आ गया, मतलब, acid है, carboxylic acid, तो E को खटाके, acid के लिखते हैं हम लोग, O, I, C, acid, ठीक है, तो क्या लिखेंगे यहापे, O, I, C, acid, ठीक है, यही होता है, E को खटाके, O, I, C, acid, लिखते हैं हम लोग, इसके लिए, acid के लिए, जैसे alcohol के लिए, O, L, लिखते है, aldehyde के ल ले पर यह मतलब प्रोपैन यहां पर वन डाल दो प्रोपैन वन ओई सी एसिट तो प्रोपैन नाई को एसिड यह बन गया हमारा इस इस दा आयू पेसी निम आप दर कंपाउंड जो हमने लिखके रखे थे वैसे आपके इसमें आप देखो विए बहुत सारे एक्जामपल इस टाइम के अंदर चाप्तर कंपलीट हो जाएगा आप बस बने देना ठीक है अब यहां पर अगर आप देखोगे थोड़ा सा ध्यान देना सबसे पहले केमिकल प्रोपेटिस क्या बोलता है कंबस्षन अब कंबस्षन का मतलब क्या होता है कि कभी भी कोई चीज का कंबस्षन अगर आपने सुना होगा तो कंबस्षन मतलब होता है जलना लेकिन जलना इंदा प्रेजेंस ऑप ऑक्सीजन बाइमिटिंग सम हीट लाइट ठीक है कोई भी चीज जब जलता है जैसे आप एक मुंबत्ती जलाते हो घर में जब लाइट जाती है तो हम मुंबत्ती जलता है तो अगर आप आसपास अगर ऑक्सीजन नहीं तो मुंबत्ती नहीं जलेगा इसका एक एक्सपेरिमिंट आपने छोटे श्नाइड़ में किया होगा कि आपको एक ग्लास ले लेना है ट्रांसपरन ग्लास एक प्लेट में मुंबत्ती जलाना है और वो ग्लास से उसको धग द कभी भी कोई चीज को जलाना है तो with the help of oxygen ही जलाना पड़ेगा तो methane प्लस two molecules of oxygen मैंने ले लिया तो क्या मिला carbon dioxide मिला two molecules of water मिला और साथ ही में क्या मिला heat and light तो कभी भी यहाँ पे अगर heat and light निकल रहा है मतलब यह combustion reaction हो गया ठीक है वैसे एक होता है oxidation तो oxidation का मतलब भी आप ज ethyl alcohol इसका भी नाम लिख लो चाहिए तो यह हो गया आपका methane ठीक है यह हो गया आपका oxygen ठीक है यह आपका बन गया carbon dioxide ठीक है carbon dioxide और यह आपका बन गया water correct यहाँ तक अब यह क्या हो गया ethyl alcohol यह आपका oxygen मैंने डाला क्योंकि oxidation हो रहा है तो oxygen तो डालना ही पड़ेगा तो मै मैंने इस इथाइल alcohol में oxygen डाला in the presence of Kmno4 Kmno4 मतलब क्या है potential के रूप मैंने इसको डाला हुआ है तो हमें क्या मिल गया CS3CWX तो यह क्या है एक carbon दो carbon मतलब दो carbon का acid यानि इथे noic acid बन गया क्या बन गया इथे noic acid और इसको एक साधारन भास्टे में अगर मैं बोला जाए तो इसको एकोर नाम से जाना जाता है जो की है vinegar ठीक है इसको हम लोग vinegar भी बोलते है acetic acid कहा जाता है common name acetic acid ठीक है याद रहेगा यह सब एक oxidation करना पड़ेगा इससे यह पता चला ऐसे advance reaction आप जब 12 में जाओगे 11th and 12th में chemistry में सीखोगे अभी तो बहुत basic है समझ में आया समझ में आगया यह चीज़ दो चीज़ chemical properties में दो पढ़ लिया combustion पढ़ लिया oxidation पढ़ लिया वैसे और दो चीज़ है एक है हमारा addition reaction addition नाम अगरे जो आप बोलते हो normal तोर पे तो वो बनाया जाता है तो इसके लिए जिम्मेदार है हमारा addition reaction तो होता क्या है कि जो addition reaction में क्या होता है कि जो vegetable oils जो होते वो एक तरीके से unsaturated format में होते unsaturated hydrocarbons के form में होते उसको जब हम लोग nickel catalyst के साथ जब उसका reaction करते यानि addition क्या कर र है करेक्ट तो nickel as a catalyst हम add कर रहे है और उसका hydrogenation होने के बाद क्या हो रहा है उसका hydrogenation यानि कि H2 hydrogen involved हो रहा है उस reaction में तो यहाँ पे hydrogen plus nickel add हो रहा है vegetable oil के साथ तो vegetable oil आपका convert किसमें हो गया वेनस पती घी में तो यह भी बहुत important reaction हो सकता है आ जाए तो इसको अच्छी तरीके से practice कर लेना ठीक है अब last है यहाँ पर substitution reaction substitution का मतलब जानते हो substitute का मतलब होता है एक से दूसरे को substitute करना जैसे पहला ranker कोई है फिर पता चला अगले exam में कोई और first line मार लिया तो यह हो गया substitution तो ऐसे यहाँ पर methane को chlorine के साथ reaction किया in the presence of sunlight sunlight में क्या करूंगा reaction कर रहा हूं तो methane plus chlorine sunlight म बन गया और hydrochloric acid HCl बाहर निकल गया फिर आपका यह जो methyl chlorine जो बना है उसको वापस से chlorine के साथ reaction किया in the presence of फिर से sunlight में मैंने reaction किया तो बन गया CH2, Cl2 और HCl वापस से निकल गया तो इस प्रकार से आप करते जाओगे तो आपका जो reaction है वो substitute होते जाएगा substitute का मतलब यहाँ यहाँ पर पहले CH4 था अब यहाँ से एक hydrogen निकल के इसके पास आ रहा है और एक chlorine उठा ले रहा है और अलग से HCl बना रहा है तो क्या कर रहा है और उसी reaction को हो रहा है तो वो reaction को हम लोग कहेंगे substitution reaction correct है समझ में आ गया समझ में आके दोस्तों आगे बर जाते हैं जो कि हमारा एक लास्ट टॉपिक होगा जो कि यह दोस्तों important carbon compound अब जैसे कि आप जानते कि carbon compound उसमें कई सारे important है जिससे इथेनॉल होगे तो इसका बारे में आ सकता है आपको uses आ सकता है यह देखो मैं पढ़ अभी अभी हमने देखा इथेनॉक एसिड ठीक है यहाँ पर देखो यह जो reaction था इथेनॉल से यह इथेनॉल है ना इथाईल अलकोहल मतलब क्या है दोस्तों इथेनॉल ही तो है यह पेसी ने मुसका इथेनॉल है तो इस प्रकार का reaction आपको learn करके रखना पड़ेगा तो यह इथेनॉल है एसिड क्या होते कहां यूज होता है किस तरीके से बनता है यह सभी चीज आपके इस बारे में आपको reactions वगरे के साथ साथ इसका uses और बाकी physical properties भी पढ़के रखना पड़ेगा हो सकता है इसाम में आ जाए ठीक है समझ में आ गया अब जो भी छोटी मुटी ची बन गया लेकिन उमीद करता हूं कि आपको यह चाप्टर पढ़े के हमारा बहुत ज्यादा मजा आया होगा और उमीद करता हूं कि ऐसे ही आप आगे पड़ते होगे ठीक है तो वीडियो समाब तो था इसी के साथ यह चाप्टर भी समाब तोता है अब जो लास्ट शेर कर आपने दोस्तों को बता दो है कितना बेतरी तरीके से लगभग एक घंडे के अंदर आपने सब चीज़ पढ़ लिया है कारवन कमपाउंड का तो प्लीज शेर टो एवरिवन और पहली बार आयो चैनल पर तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना ठीके दोस्तों तो जल्दी मिलेंगे हमारे एक और न्यूँ वीडियो में तब तक के लिए थांक यू एड गुडबाई